हेलो स्टूडेंट्स मैं मिस्स दीन लालबाग गल्सेंटर कॉलेज से और यहां मैं अपने क्लास एर्थ के नने मुने बच्चों का फिर से वेलकम करती हूँ लालबाग गल्सेंटर कॉलेज के यूटूब चैनल पर तो स्टूडेंट्स जैसे कि आपको पता है कि हमारी मैट्स में यूनिट टू चल रही है यूनिट टू मतलब है वर्ग और वर्ग मूल तो इसी को हम लोग कंटिन्यू करेंगे अभी तक आपने वर्ग निकालना सीखा गुडन खंड विधी के दौारा और भाग विधी के करेंगे कि दी गई संख्या पॢून वर्ग है या नहीं तो कैसे करेंगे वही हमें देखना है इस दो चीज़े हैं या तो जोड के द्वारा पता कर सकते हैं या फिर हम उसे घटा के भी पता कर सकते हैं तो आज हम लोग को इसी बात को शीखेंगे तो बच्चों यह हमारी problem sums है, जैसा कि बताया कि जोडने पर एक बार हम लोग निकालेंगे और एक बार भटाने पर, तो हमारी problem sum है, बहुत छोटी से छोटी प्राकर्तिक संख्या ग्याद कीजिए, जिसे यदि हम 306452, यह पूरी एक हमारी संख्या है, यदि हम ध्यान से प क्या number जोडना है, यही number पता करने के लिए हम सबसे पहले दी गई संख्या को भाग विधी के द्वारा वर्ग मून निकालेंगे, तो जैसा कि बच्चों मैंने थोड़ा सा लिक के रख रखा है, जिसे की वीडियो हमारा बहुत लंबा ना बने, जो जो दी गई संख्या होत तो तीस के बराबर आए, तीस से छोटा आए, बढ़ा ना आए, तो जैसा कि यह सभी बच्चों को पता है कि आमने दो से बीस तक के वर्ग ग्याद कर रखें, तो यह वर्ग आता है फाइव के अंदर, जैसा कि देख रहा होगा फाइव का स्क्वेर यानि वर्ग करें तो 25 आता है और 6 कवर करें तो 36, जो कि 36 क्या है, 30 से बड़ा है, तो हम 6 वाला नहीं लेंगे, कौन सा वाला लेंगे, 5 क्या, 5 5s are 25, और जब हम लिखते हैं, तो 30 में से 25 माइनस करेंगे, तो 5 आएगा, चुकि जब यहां लिखा 5, तो 5 भी उपर लिखेंगे, और इसी 5 को आपिंग करके रखतें, जिससे कि यहां पर दूसरी बार दें, तो हमें नमबर रखने के लिए स्पेस मिल जाए, अब हमारे पास जब हम अगला नमबर उतारेंगे, तो हमेशा याद रखेंगा, बिटा, वर्ग मोल में हमेशा पेरिंग के साथ ही नमबर उतारा जाता है, तो पेरिंग हमारे ये पूरी 64, अब हमारा नया नमबर बन गया 564, 564 में इस तरीके से 1 0 के साथ हम वर्ग करेंगे, निकालेंगे, या तो 564 के बराबर आए, या उससे छोटा आए, बड़ा ना आए, तो देखा जाए, तो लास्ट नमबर या 64 है, जो कि 8 के बन रहा है, 8 सा जाएगा, तो 5 ही है, तो यहां पर भी हम लोग 5 लिखेंगे, और उपर भी 5 लिखेंगे, तो जो नमबर हम उपर लिखते हैं, उसको 105 से मंटिप्लाइ कर देंगे, 5525, ठीके, और चुकिए 0 के साथ जब मंटिप्लाइ होएगा, तो 2 तर आएगा, और 5 बन सा 5, आप माइनस करना है, तो जब देख रहे हैं, कि अब यहां पर माइनस करेंगे, तो 14 में से 5 जाएगा, तो आपका कितना बचेगा, बिल्कुल सही, 9, और यहां पर आपका बचता है, 5, 5 में से 2 गया, तो 3 बचेगा, और यहां कुछ नहीं बचेगा, नेक्स्ट पेरिंग उतारे नेक्स्ट नमबर हमारा या तो इससे छोटा हो, या फिर इससे बड़ा हो, तो बड़ा होना तो ठीक नहीं, लेकिन पूल निकालने के लिए, तो फिलाल हम देखेंगे, किसमें चाहता है, यह 1 है, तो 3 है, यहां भी 3 है, तो यह लगबग 3 ही जाएगा, तो 3 को यहां से भी करा, और 3 यहां भी लिख लिया, अब इस 3 की मंटिप्लाइब, 1, 1, 0, 3 में कर लेंगे, तो 3, 3 is a 9, 0, 3, 1, 3, 3, 1, 3, 1, 3, तो इस सरीके से हमने देखा, तो हमारा यह इसे छोटा ही आया, बड़ा नहीं, तो अब इसको माइनस कर लेंगे, 12 में से 9 जाएगा, हमारा बचेग के द्वारा वर्गूल निकाल लिया, लेकिन हमसे कहा क्या जा रहा है, कि उस प्राकरतिक संख्या में क्या जोड़ दें, देखे वो खुदी कहरा कि जोड़ दें, तो जोड़ने से जो आई, तो अब संख्या हमारी यहां पर है, 3, 0, 6, 4, 5, 2 में क्या जोड़ दें, तो कु देखा जाए, तो बचना तो नहीं चाहिए, तो अभी क्या है, इसका मतलब यह हुआ कि इससे बड़ी, बचना नहीं चाहिए, पक्का, देखे एक बाद फिर समझ लिजे, कि कह रहा है, इसमें क्या जोड़ दें, खुद कह रहा है, तो जोड़ने का मतलब है, कुछ तो जोड़ने के लिए, इसका मतलब होना चाहिए, तो हमारा यहां वर्गमूल 554, अब देखे किस तरीके से हमने यह निकाला, कि 554 आ गया, जब यहां पर वही सेम चीज है, बच्छो यहां पर जैसे कि यहां पर फाइब से लिया, लेकिन यहां पर तीन से लेने पर यह शेश बचा, देखा जाए, शेश नहीं बचना चाहिए, क्योंकि हमको तो क्या चाहिए, जोड़ना है इस दी गई संख्या में, अब कितना जोड़ना है, उसको जोड़ने के लिए, हमें यह तो समझ लग रहा है, कि हमारा जो वर्गमूल है, 553 से जादा ही होगा, तो वो हमने मा 4,416 से 3,952 घटाएंगे न, कितना जादा आ रहा है, तो हमने देखा कि कितना जादा आ रहा हमारा, 6 में से दो गया, 4 और यह आपका आ गया, 6 और यह दर आ गया, carry over करके, यह again 4, 4, 64 हमारा जादा आ रहा है, मतब़े यह दी, क्योंकि 3,952 में से तो 4,416 माइनस नहीं हो सक बट 4,000 में से, तो कितना जादा आ रहा है, तो हमें पता चल गया, कि 464 जादा आ रहा है, तो जितनी संख्या जादा आ रही है, इसका मतलब यह हुआ, कि हम क्या कहेंगे, कि दी गई संख्या में, दी गई संख्या क्या है, 306452 में क्या जोड़ दें, हम कहेंगे 464 तो जो संख्या यानि योगफल प्राप्त होगा हमारा वही संख्या क्या होगा पूर्ण वर्ग होगा यानि कि कहने का मतलब है जब जोड़ा तो 306916 होगा यही हमारा complete answer है तो एक बार इसको मैं in short first से समझा देती हूँ कि जब भी आपको कोई संख्या दी जाएगी उस संख्या का सबसे पहले तो आप भाग विधी के दुआरा जैसे normally आप वर्गमूल निकालते हो और निकाल लोगे यह बात हो रही है जोड़ने पर तो जब निकालोगे तो देखो झूड़ना होगा क्योंकि देखी तो कम आया ना तो हम क्या करेंगे तो कम आया तो 663 यह नेक्सच क्या होगा 554 हम रगमूल निकाल लेंगे और जो संख्या जादा उससे आएगी उसमें से क्या कर загul झालेंगे माइनैंश कर देगे यह ज़ी तो ज्यasydhern daya 464 ज्यदा उसको हम दी गई संख्या में add on कर लेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि यही संख्या हमारी 3,6,916 जो होगी वो पूर्ण वर्ग होगी हमारी जोडने पर इस तरीके से हम finally यह वाला answer ले आएंगे तो बच्चों यहां तक तो आपको समझ में आ गया होगा अब यही पर हम एक सवाल लेते हैं यह सवाल है वो छोटी से छोटी प्राकरतिक संख्या ग्याद कीजिए जिसे 1,9,4,4,9,1 में से घटाने पर शेश्वल पूर्ण वर्ग हो जाए तो हमारा सबसे पहला काम होगा कि हमें दो दी गई संख्या उसको भागविदी के द्वारा वर्गमूल निकाल लेंगे यहाँ पर मैंने वर्गमूल निकाल लिया क्योंकि वर्गमूल निकालने का भागविदी से वही सेम मैथड है इसको बार-बार रिपीट ने करेंगे आप एकाई केंग से दो-दो के जोड़े बना लेंगे तो तीन जोड़े बन जाएंगे अब आप 19 का इस तरीके से वर्ग लेंगे कि वो हमारा या तो उससे छोटा हो या उसके बराबर हो तो जाहिर सी बात है 5 लेंगे तो 25 जादा हो जाएगा फोर लेंगे तो 16 रहेगा तो फोर लेंगे 4 फोर जा 16 और 4 में 4 एड़ कर लेंगे तो 8 और स्पेस छोड़ देंगे नेक्स नमबर हमारा क्योंकि जब हम अगली पेरिंग करते हैं तो जब अगला नमबर उतारते हैं पेरिंग के साथ उतारते हैं अगली पेरिंग है 44 तो नंबर हो गया 344 तो इस तरीके से अगेन हम वही चीज करेंगे तो यहां पर हमने यह सवाल पूरा हल कर दिया है वही भागविदी के द्वारा तो अब हमने देखा लास्ट में शेश जो है वह दस बचता है अब यह तो आसान हो गया जोड़ने में तो फरक है कि हमें उस संख्या में जोड़ना है लेकिन अपकी से वह क्या कहरा घटाने पर क्या कहरा है घटाने पर तो जब हमें घटाना है तो घटाने का मतलब क्या हुआ कि हमें कोई चीज माइनस करनी है तो माइनस कितनी करनी है येस दस करनी क्योंकि यही 10 हमारा जादा आ गया यहां पर यदि इस 10 को हम माइनस कर देंगे तो क्या है वै छोटी से छोटी संक्या क्या हो जाएगी 10 हो जाएगी जिसको घटाने पर शेश्वल पूर्ण वर्ग हो जाएगा पिल्कुल आंसर इसका आंसर बहुत इजी हो गया अता भई क्या है आपको सिंपल समझ में लग गया होगा कि जो दी गई संक्या है उसमें से कह रहा है कि क्या घटा दे कि वो पूर्ण वर्ग हो जाए अभी यहां शेश्वल हमारा कित्ता बच्रा 10 यही तो एक्स्ट्रा है यदि यसी को हम माइनस कर दे तो वो छोटी से छोटी संक्या क्या हो जाएगी 10 हो जाएगी तो आप कहेंगे अता वो छोटी से छोटी संक्या हमारी क्या है 10 है जिसको घटाने से हमारा शेश्वल जो संक्या है तो तब तक के लिए बच्चो जितना बताया गया उतना कर लीजिएगा और सब बच्चे अपने घर में सेफ रहिएगा थैंक्यू बच्चो